नए कृषि कानूनों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी लगातार प्रदर्शन कर रही है। पार्टी ने शनिवार को राजभवन की ओर कूच किया, जहां पुलिस की ओर से उन्हें रोकने का प्रयास किया गया, लेकिन कांग्रेस ने इसका विरोध किया है और बैरिकेड तोड़ दिए और आगे बढ़ने की कोशिश की। इस दौरान यहां पुलिस और कांग्रेसियों के बीच झड़प भी हुई और पुलिस ने उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। हालांकि कांग्रेसी डटे रहे और उन्होंने विरोध प्रदर्शन जारी रखा। उधर राजभवन की ओर कूच करने से पहले पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि केंद्र सरकार ने किसानों के लिए काले कानून बनाए। मैंने अपने समय में एमएसपी के लिए केंद्र सरकार से लड़ाई लड़ी थी। क्या दिल्ली में बैठे किसानों में बुद्धि नहीं है कि वे क्या कर रहे हैं? मंडियों को बड़े बड़े उद्योगपति अपनी चपेट में ले लेंगे। उन्होंने कहा कि किसान उद्योगपतियों का बंधुआ मजदूर बन जाएगा। हम एकत्रित हुए हैं देश के सभी किसानों के लिए। नए कृषि कानूनों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी लगातार सड़क पर है, प्रदर्शन कर रही है। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि कांग्रेसियों को यहां पर रोकने का प्रयास किया गया, लेकिन डटे रहे कांग्रेसी और इस दौरान पुलिस से झड़प, पुलिस की ओर से वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन कांग्रेसी डटे रहे। उन्होंने विरोध प्रदर्शन जारी रखा, राजभवन की ओर कूच कर रहे थे। वहीं आपको बता दें, कूच करने से पहले पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने केंद्र सरकार को घेरा और ये बताया कि एमएसपी, मैंने अपने समय में केंद्र सरकार से इसके लिए लड़ाई लड़ी थी, क्या किसानों के लिए काले कानून बना दिए थे। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ भोपाल से गणेश तिवारी जुड़ गए हैं। गणेश तिवारी, आपसे जानना चाहेंगे कि कांग्रेसी लगातार हालांकि किसानों का साथ दे रहे हैं और एक बार फिर से अब कांग्रेसियों पर भी वाटर कैनन का इस्तेमाल हो गया है, क्या कुछ अपडेट है फिलहाल आपके पास?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किसानों पर लादे गए काले कृषि कानून के विरोध में आज कांग्रेस ने बड़ी मात्रा में, भारी संख्या में राजभवन का घेराव किया और किसानों के समर्थन में एक प्रोटेस्ट मार्च निकाला था, जिस पर वो जब राजभवन की तरफ से कांग्रेसी कार्यकर्ता बढ़ रहे थे तो वहां पर पुलिस बल ने उन्हें रोकने की कोशिश की और उनके पुलिस बल के रोकने के बावजूद जब कांग्रेसी कार्यकर्ता नहीं माने और वो लगातार राजभवन की तरफ कूच करते नजर आए तो उस पर पुलिस बल ने लाठीचार्ज का प्रयोग किया, वही वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया।
जी
उसमें जहां तक अभी जो सूत्रों के हवाले से जो सूचना मिल रही है तो वहां पर कई कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया गया, जिस पर उन्हें कहीं ना कहीं कुछ चोटें भी आई हैं। जी
जी बिल्कुल। गणेश तिवारी, बात की जाए जिस प्रकार से पहले कहा जा रहा था कि ट्रैक्टर मार्च में कहीं ना कहीं अशरारती तत्व आएंगे, शरारती तत्वों के कारण कुछ भी ऐसा हो सकता है, वहीं दूसरी ओर ये तस्वीरें कि पुलिस की ओर से हालांकि सब कुछ पता है उसके बावजूद रोकने की तैयारी की जा रही है, इस प्रकार से वाटर कैनन का इस्तेमाल।
देखिए, सबसे पहले तो जो राजभवन है भोपाल, मध्य प्रदेश सरकार ने पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि राजभवन की तरफ किसी तरह से वो जो 5 किलोमीटर का एरिया है, पहली चीज तो अभी गणतंत्र दिवस नजदीक है, ऐसे में किसी तरह से सरकार और प्रशासन किसी तरह से ऐसी गतिविधियों पर जोर देना नहीं चाहती है जिससे कि स्थिति और माहौल बिगड़े।
जी
ऐसे में लेकर पुलिस प्रशासन और सरकार पूरी तरह से सतर्क है, जिस पर पहले ही इन्होंने आदेश दिया था कि 5 किलोमीटर का जो एरिया रहेगा उस पर किसी तरह की गतिविधि या विरोध प्रदर्शन या फिर ऐसे जो ट्रैक्टर ट्रॉली है ऐसे किसी चीज को भी लाने की बगैर परमिशन के अनुमति नहीं है।
जी
तो इस तरह से जैसे गणतंत्र दिवस जिस तरह से नजदीक आता जा रहा है, कांग्रेस लगातार किसानों का समर्थन कर रही है और उसे एक मुद्दा बनाते हुए कांग्रेस भाजपा पर लगातार प्रहार कर रही है। ऐसे को लेकर आज बगैर अनुमति, हालांकि जो किसानों के समर्थन को लेकर आज कांग्रेस ने प्रदर्शन किया है, प्रोटेस्ट मार्च निकाला, बगैर अनुमति के तहत प्रशासन का कहना है किसी तरह से कोई अनुमति नहीं ली गई है और राजभवन का घेराव करना, इसको लेकर निश्चित तौर पर कांग्रेस लगातार सक्रिय रही है और किसानों के समर्थन में भाजपा सरकार को घेरे में लेने की कोशिश की है, जिस पर आज जो है
जी जी गणेश, आपसे जानना चाहेंगे कि जो ये कांग्रेस की ओर से प्रोटेस्ट मार्च निकाला गया है, क्या इसमें किसान भी उनके साथ थे?
देखिए, अगर बात करें तो कांग्रेस ने निश्चित तौर पर कई किसानों को भी, जो किसान बड़े बड़े संगठन है उनके कई कार्यकर्ताओं और नेताओं को वहां पर बुलाया गया, लेकिन हालांकि जो उसमें भीड़ पर साफ तौर अगर देखा जाए तो साफ तौर पर से वहां पर ज्यादा किसान कम और कांग्रेसी कार्यकर्ता ज्यादा नजर आ रहे हैं।
जी
तो इस पर साफ कहना ये होगा कि कांग्रेस कहीं ना कहीं किसानों को आड़े हाथ लेकर इससे एक राजनीतिक मुद्दा बनाने की कोशिश लगातार कर रही है।
जी
जी
जी गणेश, किसानों की ओर से तो साफ कहा जा रहा है कि हमें राजनीतिक इस बनाना ही नहीं है आंदोलन को, लेकिन उसके बावजूद क्या कहा जा सकता है, अपना राजनीतिक अस्तित्व बचाने के लिए कांग्रेस ऐसा नहीं कर रही।
बिल्कुल, निश्चित तौर पर यह कहना उचित होगा, क्योंकि अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में किसी तरह से कोई भी किसान अगर इस किसान कृषि कानून के जो बिल पास किया गया उसके विरोध में कहीं भी विरोध करता नजर नहीं आया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही जागरूकता अभियान चलाकर जो बड़े बड़े किसान हैं उन्हें लगातार समझाने की कोशिश की है कि कहीं ना कहीं ये कृषि कानून उनके हित के लिए है।
जी
तो ऐसे पर जब कृषि कानून के विरोध में यहाँ पर मध्य प्रदेश की बात करें तो किसान सड़क पर ना ही किसी तरह का विरोध प्रदर्शन किया, तो कांग्रेस लगातार उस मुद्दे को गरमा कर राजनीति का दृष्टिकोण कर रही है ताकि कहीं ना कहीं उनका भी वजूद बना रहे, क्योंकि अभी भाजपा की सरकार है तो ऐसे में निश्चित तौर पर कांग्रेस चाहेगी कि भाजपा को पलटवार करते हुए कांग्रेस कहीं ना कहीं सत्ता हासिल करने के लिए इस तरह के प्रदर्शन पर लगातार अंजाम देती रहेगी। जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया गणेश तिवारी ज्यादा जानकारी देने के लिए।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।